हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। टेबल पे आप देख रहे होंगे मेरे तीन चार प्रोडक्ट्स जो है वो रखे हुए और सभी Apple Products है। एक आईपैड है, एक आईफोन है, एक मैकबुक है, मेरे हाथ में एप्पल वॉच है और यहाँ पे मेरे एयरपॉड्स है। ये सब जो है एप्पल इकोसिस्टम का हिस्सा होते हैं और एक से ज्यादा अगर आपके पास एप्पल प्रोडक्ट है तो आप इस एप्पल इकोसिस्टम का कैसे फायदा उठा सकते हैं, वो टिप्स और ट्रिक्स मैं आज आपको बताने वाला हूँ। जो मैजिक है एप्पल इकोसिस्टम का वो आपके सामने मैं रखने वाला हूँ। आपको भी पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या होता है एप्पल इकोसिस्टम और कितना मजे का ये जो है काम करता है, ये सब आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगा। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों एप्पल इकोसिस्टम के टिप्स और ट्रिक्स की, इसके मैजिक की। पहली चीज से जो है Universal Clipboard. अब यहाँ पे मेरे तीन डिवाइस आपके सामने रखे हैं। एक मैकबुक है जिसमें वेबसाइट ओपन है, बीच में आईफोन है जिसमें व्हाट्सएप ओपन है और यहाँ पे मेरा आईपैड है जिसमें नोट्स ओपन है। अब मैं वेबसाइट को ब्राउज कर रहा हूँ इस वाले, और ब्राउज करते करते यहाँ पे ये वाली जो लाइन है ये मुझे कॉपी करनी है यहाँ से, तो मैं यहाँ पे कमांड सी दबा दूंगा। अब मुझे इसको पेस्ट करना है मेरे व्हाट्सएप पे, किसी को सेंड करना है तो मुझे कुछ भी गड़बड़ यहाँ पे करने की जरूरत नहीं, कुछ जो है तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं, बस यहाँ पे मैं टैप करूंगा और यहाँ पे I will tap on paste और ये देखिए यहाँ पे पेस्ट हो गया। मुझे इसको सेंड करना है, मैंने इसको सेंड कर दिया। सेम चीज यहाँ से मैं कमांड सी करूंगा, मुझे अगर इसको आईपैड पे पेस्ट करना है तो यहाँ पे मैं कमांड we करूंगा और ये चीज आईपैड पे भी आ गई। तो Universal Clipboard काफी सही चीज है टेक्स्ट के लिए भी, और सिर्फ टेक्स्ट पे ही नहीं काम करता, ये चीज फोटोज पे भी काम करती है। सपोज मुझे ये फोटो जो है कॉपी करनी है यहाँ पे, तो मैं जो है इसको यहीं से लेके जाऊंगा, शेयर पे टैप करके कॉपी फोटो कर लूंगा और ये फोटो को अगर मुझे पेस्ट करना है अपने मैकबुक के अंदर, ये मैं नोट यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ, मुझे यहाँ पे पेस्ट करना है, कमांड we करूंगा और यहाँ पे फोटो जो है हमारे नोट के अंदर ऑटोमेटिकली पेस्ट हो गई। और यही चीज अगर मुझे अपने आईपैड पे करनी है तो यहाँ पे अगेन मैं यहाँ से इस फोटो को कॉपी कर लूंगा और आईपैड पे कमांड we करके पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं यहाँ से मेरे फोन से यहाँ पे डायरेक्टली पेस्ट हो जा रही है। तो है ना दोस्तों कमाल की चीज Universal Clipboard, और ये काम करता है अक्रॉस ऑल एप्पल डिवाइसेस। और दो चार होते तो उसके साथ भी काम कर जाता। अब अगली चीज हम लोग चेकआउट करते हैं वो है Handoff. अब Handoff की ब्यूटी ये है कि सपोज मैं अपने आईफोन पे सफारी पे कोई भी वेब पेज जो है उसको ब्राउज कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं उसको ब्राउज करते करते मुझे अच्छा वेब पेज मिला, मैं उसको पढ़ रहा हूँ और मुझे उसको कंटिन्यू करना है अपने मैक पे उसको पढ़ना है। जब मैं अपने मैक के नजदीक आऊंगा तो ऑटोमेटिकली मेरे मैक के इस डॉक में यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सफारी तो ये है, एक और सफारी यहाँ पे आ चुका है जिसके साइड में मेरा आईफोन बना हुआ है और यहाँ पे लिखा भी है सफारी फ्रॉम आईफोन। इस पे टैप करते ही यही वेबसाइट एग्जैक्टली यहाँ पे मेरे मैकबुक के ऊपर भी ओपन हो जाएगा और मैं उसी आर्टिकल को उसी वेबसाइट पे जो है यहाँ से कंटिन्यू कर सकता हूँ रीड करने के लिए। सपोज मैं यहाँ पे कोई मेल टाइप कर रहा हूँ और मैं मेल टाइप करते करते जो है अपने मैकबुक पे उस मेल को कंटिन्यू करना चाहता हूँ या आईपैड पे, तो यहाँ पे अगेन आप देख सकते हैं मेरे इस डॉक के अंदर यहाँ पे मेल जो है एक और आ चुका है जिसपे मैं टैप करूंगा तो यहाँ पे ये मेरे आईफोन का ईमेल ओपन हो चुका है और एग्जैक्टली जो मैंने टाइप किया था यहाँ पे आपको वही चीज नजर भी आ रही है। और Handoff के अंदर मैं वही चीज जो मैंने मैकबुक में ओपन किया वो मेल एग्जैक्टली मैं अपने आईपैड पे भी ओपन कर सकता हूँ। अगर आईपैड नजदीक में है तो वहां पे भी मुझे वो ऑप्शन दिखा देगा। और ये Handoff वाला फीचर जो है मेल, सफारी, नोट्स, कैलेंडर, बहुत सारी चीजों में जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने Apple Products के बीच में। अब चेकआउट करते हैं मेरा फेवरेट फीचर AirDrop, जो हमारे ऑफिस में बहुत ज्यादा एक्सटेंसिवली इस्तेमाल किया जाता है और ना सिर्फ मेरे खुद के Apple Products के बीच में बल्कि मेरा जो एडिटर है वो भी मुझे कुछ ना कुछ भेजते रहता है AirDrop के जरिए से और मैं भी उनको जो है अपने वीडियोस वगैरह भेजते रहता हूँ AirDrop के जरिए से। तो आइए बताता हूँ कैसे काम करता है। अब AirDrop का एक एग्जाम्पल आपके सामने बताता हूँ एक वीडियो क्लिप के जरिए से। ये वीडियो क्लिप देख सकते हैं आप मेरे यहाँ पे आईफोन पे है। अब मुझे इसको सेंड करना है अपने मैक पे, अपने आईपैड पे, और दस डिवाइस होंगे तो उन पे भी सेंड कर सकता हूँ। और कितनी बड़ी फाइल होगी, फटाफट जो है क्विकली ये चली जाती है। यहाँ पे बस मुझे ये शेयर पे टैप करना है, उसके बाद यहाँ पे AirDrop पे मैं टैप कर सकता हूँ। और यहाँ पे टैप करने के बाद देख सकते हैं मेरे दो मैकबुक्स यहाँ पे दिखा रहा है, एक आईपैड दिखा रहा है, क्योंकि एक और मैकबुक पीछे खुला हुआ है। तो यहाँ पे ये वाला जो मैकबुक है ये है, इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, आईपैड को भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए अभी साइमल्टेनियसली जो है दोनों जगह पे चला जाएगा। पहले आईपैड पे आ गया ये, और यहाँ से जो है ये हमारे मैकबुक पे भी आ गया इंस्टेंटली। यहाँ पे देख सकते हैं ये यहाँ पे आ गया, और ऑप्शंस पे जाके मैं इसको शो इन फोल्डर या फिर ओपन कर सकता हूँ। यहाँ पे ये फोल्डर है, इसको मैंने ओपन कर लिया। देखिए ये वीडियो जो है यहाँ पे भी आ गई, यहाँ पे भी आ गई। बस डन पे मुझे टैप करना है। फोटोज, वीडियोस, कोई भी फाइल हो आप इंस्टेंटली AirDrop कर सकते हैं across all your Apple devices. अगली चीज है दोस्तों AirPlay to Mac. आपका फोन है आपके पास, आपको फोन की स्क्रीन छोटी लग रही है, जो यूट्यूब वीडियो आप वहां पे देख रहे हो, Handoff भी नहीं आपको करना है, सिंपली आपके फोन से आप वो वीडियो जो है प्ले कर सकते हो अपने मैकबुक के ऊपर बड़े स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पे मेरा एक यूट्यूब वीडियो मैं प्ले कर लेता हूँ पहले, और यहाँ पे मुझे क्या करना है, सिंपल सा है, बस कंट्रोल सेंटर को ओपन करना है, यहाँ पे ये AirPlay वाले बटन पे टैप करना है। यहाँ पे स्पीकर्स एंड टीवी में मेरा मैकबुक प्रो दिखा रहा है मुझे, इस पे मुझे टैप करना है। और मैकबुक पे देखिए आप डायरेक्टली वो वीडियो जो है यहाँ पे प्ले होना शुरू हो गई हमारे यूट्यूब की। तो यहाँ पे वो मेरे फोन पे जो है प्ले नहीं होगी, ये कनेक्टेड टू AirPlay दिखाएगा, और यहाँ पे मैक पे मैं उसको एंजॉय कर सकता हूँ और ऑडियो के साथ वो यहाँ पे चलेगी।
पास वॉच आ चुकी है तो चलिए इसको फटा।
तो यहाँ पे मैं इसको म्यूट रख के आपको दिखाता हूँ, वरना ओवरलैप हो जाएगी ऑडियो, लेकिन ये जो है काफी कमाल का फीचर मुझे लगता है। और यहाँ पे जब ये कनेक्टेड है अपने मैक के साथ, तो यहीं से मैं इसको प्ले पॉज कर सकता हूँ वीडियो को, और नेक्स्ट वीडियो पे जाना है, प्रीवियस वीडियो पे जाना है, ऑडियो कंट्रोल करना है, सब कुछ यहाँ से मेरे फोन से मैं कर सकता हूँ। अब अगली चीज है दोस्तों Universal Control, जो काम करती है आपके मैक्स के बीच में या फिर आपके मैक और आईपैड के बीच में। ये भी बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही यूजफुल फीचर है। आइए बताता हूँ कैसे। Universal Control में सब कुछ जो है ऑटोमेटिकली होता है, ये पहले आपको बता देता हूँ, कुछ करने की जरूरत नहीं है आपको। आपके पास दो मैकबुक है, एक मैकबुक आईपैड है। Universal Control के अंदर आप जो है एक ही ट्रैक पैड से दोनों डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कर्सर दिख रहा है, मैं ये फाइल यहाँ पे मूव कर रहा हूँ, ये फाइल यहाँ पे मूव कर रहा हूँ। अब मुझे यहाँ पे करना है तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे भी लाकर जो है इसको ऑपरेट करना पड़ेगा। लेकिन मैं यहीं से अपने आईपैड को भी इस्तेमाल कर सकता हूँ। बस मुझे यहाँ पे इस कर्सर को उस साइड पे लेके जाना है। देख सकते हैं आप, मेरा आईपैड भी मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने मैकबुक के कर्सर से। मुझे सेटिंग्स ओपन करनी है, सेटिंग्स में स्क्रॉल करना है या फिर बाहर निकलना है, सब कुछ जो है मैं अपने आईपैड पे अपने मैक से कर सकता हूँ। यहाँ से मुझे जो है फोटो एल्बम ओपन करनी है, समझो ये एक स्क्रीनशॉट है जो मुझे यहाँ से पुल करना है और यहाँ पे मैकबुक पे लेके आना है, तो देखिए ये भी मैं कर सकता हूँ। यहाँ पे वो इंस्टेंटली आ गया। और यहाँ पे मुझे अगर सेम चीज मैकबुक से लेके जानी है और आईपैड के अंदर रखनी है तो आईपैड में भी लेके जाके मैं रख सकता हूँ। इस तरीके से यूनिवर्सली आप दोनों डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे इंपोर्ट हो गया एंड दैट्स इट. अगली चीज है guys, unlocking your MacBook with your Apple Watch. ये भी काफी सही चीज है, बहुत ही कन्वीनियंट है। अब यहाँ पे मेरा मैकबुक रखा हुआ है और मैंने अपने हाथों में एप्पल वॉच नहीं पहनी हुई है, एप्पल वॉच मेरी यहाँ पे साइड में रखी हुई है। अगर मैं अपने मैकबुक को क्लोज करूँ, कहीं पे जाऊं ब्रेक लेने के लिए, और बाद में इसको फिर से ओपन कर दूं तो यहाँ पे देख सकते हैं लॉक है और अब ये मांगेगा टच आईडी या फिर पासकोड। तो यहाँ पे मैं टच आईडी जो है अपने मैक पे लगा देता हूँ, ये अनलॉक हो गया। लेकिन अब जब मैंने अपने हाथ पे एप्पल वॉच पहनी हुई है और मैं जाता हूँ ब्रेक पे, और ब्रेक से जब मैं वापस आता हूँ और अपनी एप्पल वॉच पहने हुए ही मैं अपने मैकबुक को ओपन करता हूँ तो देख सकते हैं आप यहाँ पे मेरे एप्पल वॉच के जरिए से अनलॉक हो गया। तो ये इतना सिंपल है और सेफ भी है, कोई भी आपके एप्पल वॉच पहन के अनलॉक नहीं कर सकता जब तक कि उसको आपकी एप्पल वॉच का पासकोड नहीं पता हो। अब अगला फीचर भी बहुत ज्यादा यूजफुल है दोस्तों, ये है Instant hotspot. अब Instant hotspot में ये क्या करता है, आपको कोई भी हॉटस्पॉट से मैनुअली कनेक्ट करने की जरूरत नहीं। जैसे वाईफाई आपका चला जाएगा तो आपका आईफोन का जो हॉटस्पॉट है यहाँ पे आपको नजर आते रहेगा। तो यहाँ पे सिंपली मुझे अपने 15 Pro Max को सिलेक्ट करना है अपने मैकबुक पे और यहाँ से मेरे आईफोन का जो हॉटस्पॉट है उसने मेरे मैकबुक को दे दिया। सेम चीज़ अगर मैं अपने आईपैड पे भी आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली जो है कनेक्ट हो चुका है मेरे आईफोन के हॉटस्पॉट से। यहाँ पे देखिए आप वाईफाई पे देख सकते हैं 15 Pro Max के साथ ये कनेक्टेड है। एप्पल इकोसिस्टम का एक और कमाल का फीचर है Call on other devices. अगर आपके पास आईफोन है और आपके पास है आईपैड, एप्पल वॉच, मैकबुक, सब जगह पे आपको आपका कॉल जो है वो देखने मिल जाता है। आपकी मर्जी, आप कंट्रोल कर सकते हो। उससे क्या होता है, आप कोई भी कॉल मिस नहीं करेंगे और अगर आपको मैक पे बात करनी है लाउड एंड क्लियर तो वो भी आप कर सकते हैं। आइए बता दो कैसे काम करता है। अभी देखिए यहाँ पे कॉल आ रहा है जो मेरे आईफोन पे भी बज रहा है, एप्पल वॉच पे भी बज रहा है और मेरे मैकबुक पे भी आ रहा है। अभी मैंने इसको साइलेंट कर दिया अपनी वॉच से ही, तो मैकबुक और आईफोन दोनों पे साइलेंट हो गया और वॉच पे भी साइलेंट हो गया। अब मैं इसको अपने फोन से उठा सकता हूँ, अपने मैकबुक से उठा सकता हूँ यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक करके। और जैसे मैंने एक्सेप्ट पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास कंट्रोल भी है पूरा। इसको मैं फेस टाइम कॉल में कन्वर्ट कर सकता हूँ। यहाँ पे डायल पैड ओपन करके एक और नंबर डायल करके कॉन्फ्रेंस कर सकता हूँ, कॉल एंड कर सकता हूँ। और अगर मैं चाहूँ तो इसको फिर से अपने आईफोन पे भी जो है ले सकता हूँ। ऐसे नहीं है कि यहाँ पे मेरे मैकबुक पे कॉल मैंने रिसीव करा तो आईफोन पे नहीं उठा सकता। देखिए यहाँ पे टैप करना है मुझे और ये कॉल जो है फिर से मैं अपने आईफोन पे ले सकता हूँ। यहाँ पे मैं ऑडियो का सिंबल पे टैप करके आईफोन को सिलेक्ट कर लूंगा या स्पीकर पे डाल लूंगा, एयरपॉड्स पे कनेक्ट कर लूंगा, सब कुछ पॉसिबल है। तो लाउड एंड क्लियर आवाज सुनना है, काम कर रहे हो, फोन पे बात नहीं करना है, फोन चार्जिंग पे है तो मैकबुक पे भी आप ये कॉल रिसीव कर सकते हैं, एप्पल वॉच पे भी और अपने एयरपॉड्स पे भी और अपने आईपैड पे भी। अब हमारे एप्पल इकोसिस्टम के कंटिन्यूटी फीचर्स मैं आपको बताता हूँ। कंटिन्यूटी फीचर्स में सबसे पहला फीचर है Continuity Markup. अब मार्कअप क्या होता है सबसे पहले समझा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखिए ये एक पीडीएफ फाइल है, कार का ब्रोशर है। अब यहाँ पे मुझे इसमें एनोटेशन करना है, हाईलाइट करना है, टेक्स्ट को साइन करना है, पीडीएफ में कुछ भी करना है। यहाँ पे मार्कअप का इस्तेमाल करूंगा, ये जो पेन वाला आइकन है, और इसके बाद मैं यहाँ पे मार्कअप इस्तेमाल करूंगा। लेकिन क्योंकि टच स्क्रीन डिवाइस नहीं है हमारा मैक, तो हो सकता है आपको हाईलाइटिंग में इशू आ रहा हो या फिर आपको स्केचिंग करनी हो या फिर आपको कोई और चीज करनी है, तो वो चीज आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका डॉक्यूमेंट है, पीडीएफ है या फिर आपकी फोटो है, उसको डबल टैप यहाँ पे कर लीजिए या फिर राइट क्लिक कर लीजिए मैक पे आपके, और उसके बाद क्विक एक्शन में जाके क्लिक ऑन मार्कअप। जैसे आप मार्कअप पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे आईपैड पे ये ऑटोमेटिकली आ गई। और आईपैड पे आप क्या कर सकते हो, अब यहाँ पे क्योंकि हमारे ये एप्पल पेंसिल है और यहाँ पे हमको कोई टेक्स्ट को हाईलाइट करना है, तो सबसे पहले आप जूम इन कर लीजिए आईपैड पे। देखिए यहाँ पे जूम इन हो गया। यहाँ पे हम हाईलाइटर टूल जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं, इस पे टैप करेंगे डबल, तो यहाँ पे इसकी जो ओपेसिटी है वो हम सेट कर सकते हैं और उसके बाद हमको सिंपली यहाँ पे ऐसे हाईलाइट करते चले जाना है। आप हाईलाइट कर लीजिए, जो भी हाईलाइट आपको करना है। मैं ठीक से नहीं कर रहा हूँ बट आप कर सकते हैं, मैं जस्ट डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूँ आपको। और यहाँ पे आपको कोई चीज़ स्केच करनी है तो यहाँ पे आप पेंसिल जो टूल है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ब्लैक या रेड आपको कोई चीज़ जो है इस तरीके से मार्क करनी है वो कर सकते हैं। इसके अंदर भी आप थिकनेस वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये आईपैड्स वगैरह पे ज़्यादा जो है पॉसिबल है। और जब यहाँ पे आप डन पे टैप करेंगे तो यहाँ पे जो हमारी ओरिजिनल फाइल है वो एडिट होके हमारे सामने रेडी हो जाएगी। देखिए यहाँ पे ये देखिए इसने मार्कर वगैरह जो जैसे भी मैंने लगाया था वो लगाया हुआ है। और अगर आपके पास आईपैड नहीं है कोई बात नहीं, यहाँ से आप अपने आईफोन को या दूसरे एप्पल डिवाइसेस को भी चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना आईफोन अगर चूज कर लूँ, 15 Pro Max है मेरा, तो यहाँ पे मैं इसको चूज करता हूँ और यहाँ पे ये पीडीएफ फाइल ओपन हो गई और यहाँ पे भी मैं टच से ये मार्कअप का इस्तेमाल कर सकता हूँ बहुत अच्छे तरीके से। अब यहाँ पे अपने एप्पल इकोसिस्टम का Continuity Camera फीचर चेकआउट करने वाले हैं। तो ये हमारा जो मैकबुक है इसके कैमरा का आउटपुट आपको यहाँ पे दिख रहा है, जो बेसिक है, एचडी कैमरा है और यहाँ पे सेंटर स्टेज वगैरह कुछ नहीं है जो मुझे पूरा टाइम स्क्रीन में रखेगा। तो मैं कैसे यहाँ पे अपने आईफोन के कैमरा को इस्तेमाल कर सकता हूँ, बस मुझे आईफोन को पीछे रखना है, अपने कुछ भी नहीं करना है, सब चीज़ सीमलेस है, सब चीज़ अपने आप हो जाती है। बस यहाँ पे मुझे जाना है, इस ग्रीन आइकन पे टैप करना है, फिर इस ब्लू आइकन के बाजू में टैप करना है, यहाँ पे 15 Pro Max लिखा है, मुझे इसको चूज करना है। और अब आप जो मुझे देख रहे हो 15 Pro Max के कैमरा से देख रहे हो और ये सेंटर स्टेज का भी इस्तेमाल कर रहा है। तो मैं नीचे चला जाता हूँ तो ये मुझे जो है फॉलो करते रहेगा और सब पोर्ट्रेट मोड्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे आ जाता है। और इसी के साथ मैं यहाँ पे जाके इस पे क्लिक कर सकता हूँ डेस्क व्यू पे, जहाँ पे देख सकते हैं आप अब ये मेरा पूरा डेस्क दिखा रहा है मेरे आईफोन के अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा के थ्रू। और यहाँ पे मैं जोन सेट कर सकता हूँ कि कौन सा जोन मुझे जो है यहाँ पे दिखाना है। सपोज मुझे इतना सारा एरिया दिखाना है या फिर थोड़ा सा एरिया मैं कम कर देता हूँ, इतना दिखाना है टेबल वाला हिस्सा, और शेयर डेस्क व्यू पे ऑन कर देता हूँ तो मेरा फेस भी सामने वाले को दिख रहा है और साथ ही यहाँ पे ये प्रोडक्ट है जिसके बारे में अगर मुझे कोई प्रेजेंटेशन देना है, अगर मुझे कोई बातें करनी है तो वो भी मैं इस मीटिंग के अंदर कर सकता हूँ। अगला कंटिन्यूटी फीचर है दोस्तों scan and shoot on your Mac through your iPhone या फिर आईपैड। आईपैड आईफोन के अंदर आपको कैमरास बेटर मिलते हैं मैक से और कैमरा यहाँ पे मैक का फ्रंट फेसिंग रहता है। तो यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट स्कैन करना है तो ऐसे तो रख के आप स्कैन नहीं कर सकते, तो इसके लिए आप अपने आईफोन या आईपैड का इस्तेमाल करेंगे। कैसे करेंगे, जहाँ कहीं भी आपको स्कैन इमेज ऐड करना है या फोटो ऐड करना है, स्केच ऐड करना है, तो यहाँ पे आप जो है दो फिंगर्स से इस तरीके से टैप करेंगे, यानी कि राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट फ्रॉम आईपैड और आईफोन यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलता है। इसके अंदर आपका देखिए 15 Pro Max है, यहाँ पे take photo, scan document, add sketch का ऑप्शन है। जो भी आपका एप्पल डिवाइस है यहाँ पे नजर आएगा आपको, आईफोन है आईपैड है, यहाँ पे स्कैन डॉक्यूमेंट पे आप टैप करेंगे और यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा हमारा व्यू फाइंडर। इसके अंदर फिल्टर लगा सकते हो, ऑटो मोड पे रख सकते हो, मैनुअल रख सकते हो। जो डॉक्यूमेंट को स्कैन करना है बस अपने व्यू फाइंडर के सामने लेके आओ, ये ऑटोमेटिकली जो है एक फोटो निकाल लेगा। अभी थंब है सामने इसलिए थोड़ा डिफिकल्टी हो रही है, अदरवाइज देखिए अभी ये निकाल दिया यहाँ पे। अभी जो फोटो है इस पे यहाँ पे सेव कर लो और ये डॉक्यूमेंट स्कैन होके हमारे फाइल में ऑटोमेटिकली इंस्टेंटली ऐड हो जाएगा। अगला जो हमारा फीचर है दोस्तों वो है Sidecar. और Sidecar इतना आउटस्टैंडिंग फीचर है कि आप अपने आईपैड को अपने मैकबुक के सेकंड स्क्रीन के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए बताता हूँ कैसे कर सकते हैं। अब Sidecar का एक एग्जाम्पल यहाँ पे आपके सामने मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मेरा आईपैड रखा हुआ है, मैकबुक का स्क्रीन इतना बड़ा नहीं है तो फाइनल कट का प्रोजेक्ट मुझे एडिट करने में अगर मुश्किल आ रही है तो मैं आईपैड को एज सेकंड स्क्रीन यूज करूंगा। कैसे यूज करूंगा, यहाँ पे चला जाऊंगा और कंट्रोल सेंटर में स्क्रीन मिररिंग में जाऊंगा और यहाँ से मैं अपना आईपैड चूज करूंगा। जैसे मैं आईपैड चूज करूंगा यहाँ पे आप देख सकते हैं आईपैड पे पूरी स्क्रीन मिरर हो रही है। अब स्क्रीन मिरर करके फायदा नहीं है तो यूज एज सेपरेट डिस्प्ले पे मैं यहाँ पे टैप कर दूंगा और अब यहाँ पे मेरा आईपैड का डिस्प्ले जो है अलग हो गया है अपने मैकबुक के डिस्प्ले से, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि कर्सर यहाँ से वहाँ जो पॉइंटर है माउस का वो जा रहा है और यहाँ पे भी काफी सारे मुझे ऑप्शंस देखने मिल रहे हैं। अब यहाँ पे मैं अपने फाइनल कट प्रो के प्रोजेक्ट पे टैप करूंगा और यहाँ पे क्लिक करूंगा टाइमलाइन पे, तो मेरी टाइमलाइन जो है यहाँ पे शिफ्ट हो गई। अब मैं यहाँ पे बड़े से विंडो के अंदर अपनी वीडियो को चेक कर सकता हूँ कि कैसा है क्या है, क्योंकि छोटा विंडो था यहाँ पे तो बड़ा विंडो कर सकता हूँ। अगर मुझे ये सेटअप नहीं चाहिए अगेन मैं यहाँ पे टैप करूंगा और यहाँ से मैं व्यूअर चूज करूंगा, तो व्यूअर जो है मेरा यहाँ पे आ गया, तो मैं प्रॉपर बड़े डिस्प्ले पे अपनी वीडियो को एडिट करने के टाइम पे व्यू कर सकता हूँ, देख सकते हैं। और ये रियल टाइम में विदाउट एनी लैग जो है प्रॉपरली काम कर रहा है। और ये सिर्फ फाइनल कट प्रो में नहीं, आप किसी भी एप्लीकेशन के अंदर दो स्क्रीन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप ट्रेडिंग कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो। तो ये थी कहानी दोस्तों एप्पल इकोसिस्टम की। मैंने सोचा आपको एप्पल इकोसिस्टम के सारे ऑलमोस्ट सारे फीचर्स जो है अच्छे से एक्सप्लेन करूं, जहां पे मैकबुक जो है किस तरीके से अपना रोल निभाता है, एप्पल वॉच क्या काम करती है, बहुत सारे काम करती है वैसे तो, लेकिन इस इकोसिस्टम में क्या काम करती है वो, आईपैड क्या काम करता है और आपका आईफोन जो है वो क्या काम कर सकता है। तो ये थी कहानी दोस्तों कंप्लीट एप्पल इकोसिस्टम की। आपको इसमें सबसे बेस्ट फीचर कौन सा लगा, आप कौन सा फीचर यूज करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में, या फ्यूचर में जब कभी आप एप्पल के अलग अलग प्रोडक्ट्स खरीदेंगे तो कौन सा यूज करने वाले हैं, ये मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.